और बड़ी कबर CA का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है बड़ी कबर CA का नोटिफिकेशन जारी हो गया है CA को लेकर इस वक्की ये बड़ी कबर है अधिसूचना जारी कर दी गई है CA की खबर आ रही थी की आज ही इसका नोटिफिकेशन जारी करेगा ग्री मंत्राले और अब खबर पकी जारी हो गया है नोटिफिकेशन जिसके लिए पहले ही कह दिया गया था कि चुनाफ से पहले सरकार इसके लिए नोटिफिकेशन लेकर आएगी और ये लागू किया जाएगा तो ग्रीम अंत्राले ने अब इसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है इस वक्ती बहुत बड़ी खबर CAA को लेकर भारत में CAA लागू हो गया है ग्रीम अंत्राले ने इसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है यानि ऐसे लोग ऐसे शरणार्ती जो पडोसी देशों से किसी धार में कुछ पीडन का शिकार होकर के भारत में आए हैं और यहां पर चिप करके रह रहे हैं और माइनॉरिटी हैं वहाँ पे किसी अत्याचार से परशान होकर वो भारत में शरण चाहते हैं और यहां पर गुस्पैट करके रह रहे हैं तो ऐसे लोगों को अब नागरिक्ता सरकार देगी और इसके लिए बकाइदा जाच की जाएगी प्रक्रिया रखी गई है अलग से उनलाइन प्रक्रिया होगी आवेदुकों को इस पर एप्लाई करना होगा उसके बाद गुरी मंत्रालेब उनकी पूरी जाच करेगा और उसके बाद आगे पूरी प्रक्रिया पालन की जाएगी और फिर तै किया जाएगा कि नागरिक्ता कि एक बात बिल्कुल स्पश्ट और फुर्वर तरीके से कह दी गई है। आए हैं चाहे वो धर्म के नाम पर हो या वो माइनॉरिटी है उस आधार पर उनको कही दबाया गया हो भारत में जिनोंने शरण ली है नागरिक्ता उनके पास नहीं है CAA के माध्यम से अब उनको नागरिक्ता दी जा सकेगी और उसके लिए सही पातर कौन है ये ग्रे मंत्रा लेते करेगा बिल्कुल और इसके लिए एक पोर्टल भी हाली में जारी किया गया पोर्टल तयार किया गया है उस पोर्टल पर ओनलाइन आवेदन कर सकते हैं ऐसे लोग जो कि भारत की नागरिक्ता चाते हैं जो बांगलादेश पाकिस्तान या अफगानिस्तान में माइनॉरिटी हो और इन 6 में हिंदू हैं, इसाई हैं, पार्सी हैं, सिख हैं तो ये 6 जो धर्म के लोग हैं वो जब भारत आए हैं जो साल 2014 से पहले भारत आ चुके हैं उन्हें नागरिक्ता का रास्ता साफ हो जाएगा CAA की अधिसूचना जारी होने के साथ ही अनुपम मिश्रा हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ न्यूजरूम से जड़ चुके हैं, साल 2019 में ही CAA को लागू किया जाना था, तभी ये पास हो गया था, लेकिन देश भर में विवाद और विरोत को देखते हुए अभी तक लागू नहीं हो पाया था, अधिसूचना जारी नहीं हुई थी, आज अधि सूचना जारी हो गई. जिस बात का जिक्र आपने किया, कि आपसे कुछी दिनों के बाद लोगसमाज उनाओं की तारीकों का एलान होना है, और किन सरकार ने जिस तरीके से CAA को लेकर के अपनी प्लैनिंग की थी, लगातार आप देख रही थी कि 2019 के बात से लगातार जिस तरीके CAA को लेकर के तम जाये लेकिं सरकार लगातार इस बात को साफ कर रही थी कि नागरेक्ता प्रदान करने के लिए CAA है, नाकि नागरेक्ता छीनने के लिए है, तो ये सारी चीज़े त्वार के से लागू किया जाएगा रूस आफ नोटिफिकेशन क्या है ये भी आब बता दीजे और साथ ही ये भी कि क्या ग्रह मंतरी अमिट शाह का संबोधन होना है इसे लेकर जिस तरह की बाते हो रही थी पहले ही इसके दिसूचना जारी की गई है तो अभी जैसे ही इसके बारे में जो तमाम पार्ट्स हैं जो क्लॉस्स हैं तमाम जो चीजे रखी गई है इस दिसूचना के बात वो सारी चीजे जैसे ही सामने आती हैं दर्शकों को वो सबसे पहले बताएंगे जहां तक आपने कह अमित्शा के संबोधन की तो देखे जायर तोर पर जब अदिसूचना जारी की गई है तो उस सारी चीजों को केंसरकार की तरफ से ग्रेमन्तुरी जरूर सामने रखें के अब वो आज रखते हैं या कल रखते हैं या अभी तक साफ नहीं हो पाया लेकिन फिलाल या अदिसू चुनाओं की तारिखों के एलान से पहले ही सिये की अदिसूचना जारी करती जाएगी और आज ये महत्पूर ख़बार सबसे बड़ी ख़बार गई है कि सीये के अदिसूचना जारी करती गई है अब जैसा कि आपने सवाल किया में का वो कुछी दिर के बाद कुछी बग तस्वीर साफ हो जाएगी लेकिन इस बीच ये भी जानना जरूरी है कि ऐसे बहुत से शरणार थी जो कई सालों से भारत के अलग-लग शहरों में रह रहे हैं उनके लिए अलग से कैम्प हैं या फिर सेंटर्स बनाए गए हैं जहां पर उनको रखा गया है अवैद तरीक करते हैं कि उनको नागरिक्ता मिले तो ऐसे में प्रक्रिया क्या रहेगी और उसके बाद फिर किसको दी जाएगी किसकी पातरता है नहीं है यह कैसे तैह होगा देखें सबसे वड़ी बात आसता यहां पर यह कि जिस तरिके से आप देखती हैं कि जो पुरा येसिये को लेकर करके जो प्रारूप त्यार किया गया है या तमाम जो चीजे हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो के वार से आयको है जिनके पास दागरिकता नहीं है और तमाम जो सरकार की जो योजनाएं है चाहे खाद्यान की योजना हो चाहे प्रदानमंतरी आवास हो तमाम जो योजनाएं है उनका लाब लोगों को नहीं मिलता यानि कि जब भारत की फिगर्स की पॉइंट आउट होती है और जो परसेंटेज निकाली जाती है उसके आधार पर जब तमाम चीज़ें होती है तो ऐसी लोगों की संख्या जो है वो आखड़े को एक तरह से काजय की मिस्माश कर्प्रूइब लोटेंगे आपके पास लोटेंगे तो बड़ी खबर है CAA की अधिसूचना जारी हो गई है 2019 में पास हुआ था अब अधिसूचना जारी हुई है य तो भारत में आकर किसी तरह से रह रहे हैं चिपचिपा कर या कहीं शरण में तो वो भारती नागरिकता के लिए अपलाई कर सकेंगे चाहे वो सेंटर्स पर जाकर अपलाई करें या ऑनलाइन पोर्टल के जरी अपलाई करें उनकी जाच की जाएगी कि वो वाकई कहां से आ झाल झाल झाल